Hello students, welcome to my YouTube channel Geography Guru. आज हम पढ़ने और समझने वाले हैं Class 9 हिंदी की वर्कशीट नंबर 49 यानी कार्यपत्रक संख्या 49 को। आज की हमारी वर्कशीट भी बेहद आसान रहने वाली है। आसान इसलिए क्योंकि हम कुछ नया नहीं पढ़ने वाले हैं, बल्कि वही दोहराई करने वाले हैं जो हम पहले पढ़ चुके हैं। आज का हमारा पाठ रहेगा वो है दो बैलों की कथा। दो बैलों की कथा कहानी है दो बैलों की, हीरा और मोती की। और ये कहानी हमें संदेश देती है कि जो जानवर होते हैं उनमें कहीं हमसे ज़्यादा आपस में प्यार होता है, आपस में लगाव होता है। वो गुण जो शायद हम में गायब होते जा रहे हैं, वो गुण अभी भी जानवरों में होते हैं। तो चलिए आज हमें पहले गद्यांश को पढ़ना है, इसी चैप्टर का दिया गया, और उसके बाद आसान से प्रश्नोत्तर है जिनको हम हल करेंगे। तो यहाँ पर जैसा कि आप अपनी स्क्रीन के ऊपर देख पा रहे हैं, ये हमारी वर्कशीट नंबर 49 यानी कार्यपत्रक संख्या 49 है। हमारा विषय हिंदी है, जिसमें हम दो बैलों की कथा की पुनरावृत्ति यानी दोहराई करने वाले हैं। आज की दिनांक है 29 अक्टूबर 2020। यह गद्यांश दिया गया है। झूरी काछी के दोनों बैलों के नाम थे हीरा और मोती, यानी कि दो बैल थे उनके, एक का नाम था हीरा और दूसरे का नाम था मोती। दोनों पछाई जाति के थे। पछाई जो प्रजाति होती है उसके थे। ये देखने में काफ़ी सुंदर थे, काम में चौकस थे और डील में काफ़ी ऊंचे थे। बहुत साथ साथ रहते दोनों में भाईचारा हो गया। दोनों आमने सामने या साथ साथ बैठते हुए एक दूसरे से मूक भाषा में विचार विनिमय करते, ऐसा लगता था, क्योंकि दोनों बैल साथ साथ होते थे तो साथ साथ काम करते उनमें अच्छा खासा भाईचारा बन चुका था। और ऐसे लगता था कि वो एक दूसरे के पास बैठते हुए या सामने बैठते हुए वो एक दूसरे से बिना बोले काफ़ी कुछ कहते थे। एक दूसरे के मन की बात कैसे समझा जाता है हम नहीं कह सकते, यानी हम ये तो नहीं कह सकते कि कैसे वो समझते थे, लेकिन ऐसा लगता था कि हाँ वो समझ पा रहे थे। अवश्य उनमें कोई ऐसी शक्ति थी जिसमें जीवों में श्रेष्ठता का दावा करने वाला मनुष्य वंचित है। यानी हम भी कई बार दूसरे की भावनाओं को नहीं समझ पाते। कई बार हम घर में रहते हैं तब भी हम दूसरों की भावनाओं को उतना अच्छे तरीके से नहीं समझ पाते, कहकर भी नहीं समझ पाते, जबकि वो जानवर बिना बोले एक दूसरे की भावना को समझ रहे थे। इसलिए कहा गया है कि शायद हम जो श्रेष्ठ बताते हैं खुद को, हम कहीं पीछे हैं इस मामले में, एक दूसरे की भावनाओं को समझने के मामले में उन जानवरों से। दोनों एक दूसरे को चाट कर, सूंघ कर या कभी-कभी सींग मिलाकर अपना प्रेम जताते थे। यानी कि प्रेम, प्यार, आपस में लगाव कैसे जताते थे? चाट कर या सूंघ कर या कभी-कभी सींग भी मिला लिया करते थे। विग्रह के नाते से नहीं बल्कि विनोद के भाव से। और जो सींग मिलाते थे उसका मतलब ये नहीं कि वो विग्रह मतलब लड़ाई के भाव से, बल्कि विनोद के भाव से जब वो खुश होते थे या एक दूसरे के प्रति प्रेम दर्शाना होता था।
आत्मीयता के भाव से जैसे दोस्तों में घनिष्ठता होते भी धोल धप्पा होने लगता है। जैसे हम कई बार जब जितने गहरे हम फ्रेंड होते हैं, दोस्त होते हैं, उतनी ज़्यादा टांग खिंचाई होती है और वैसा ही कुछ प्यार ये सींग मिला करके एक दूसरे के प्रति दर्शाते थे। तो ये था हमारा आज का गद्यांश। अब हम प्रश्नोत्तर की तरफ बढ़ते हैं। आज की इस वर्कशीट में हमें पांच आसान से प्रश्न दिए गए हैं। पहला जो प्रश्न दिया गया कि प्रस्तुत गद्यांश के लेखक का नाम बताइए। तो इस पाठ के जो लेखक है, दो बैलों की कथा, उसके लेखक हैं मुंशी प्रेमचंद। दूसरा हमारा प्रश्न दिया गया है, दोनों बैल किस जाति से संबंध रखते थे? दोनों बैल थे वो पछाई जाति से संबंध रखते थे। तीसरा जो प्रश्न दिया गया है, दोनों बैल अपने प्रेम को कैसे जताते थे? तो दोनों बैल हैं वो एक दूसरे को चाट कर, सूंघ कर या कभी-कभी सींग मिलाकर अपने प्रेम को जताते थे। चौथा जो प्रश्न दिया गया कि उनके स्वभाव की विशेषताओं का वर्णन कीजिए, यानी कि हमें उनकी कदकाठी नहीं बतानी, उनका स्वभाव बताना है पूरे पाठ के आधार पे। तो दोनों बैल जो हैं वो दोनों बैल सहनशील, चंचल, स्वभामी, स्वाभिमानी और मेहनती है, जो हमें पूरे पाठ को पढ़ करके पता चला। वे आपस में एक दूसरे को बेहद प्यार करते हैं, एक दूसरे से मूक भाषा में, यहाँ क्या रहेगा, मूक भाषा में बात करते हैं। दोनों बैल हैं वो अपने मालिक से भी बेहद प्यार करते हैं। उसके बाद पांचवा जो प्रश्न दिया गया कि अवश्य ही उनमें कोई ऐसी शक्ति थी जिसमें जियो में श्रेष्ठता का दावा करने वाला मनुष्य वंचित है। इस पंक्ति का आशय स्पष्ट करना है। तो हीरा और मोती हैं वो बिना कोई वचन कहे एक दूसरे की मन की बात समझ जाते थे, यानी बिना बात किए वे एक दूसरे के मन की बात समझ जाते थे और वे प्राय एक दूसरे से स्नेह की बात सोचते थे, एक दूसरे के प्यार के बारे में, एक दूसरे के बेहतरी के बारे में सोचते थे। यद्यपि मनुष्य स्वयं को सब प्राणियों से श्रेष्ठ मानता है, हम सबसे श्रेष्ठ मानते हैं खुद को, किंतु हम में भी ये शक्ति नहीं होती कि हम दूसरों के मन के भावों को समझ सकें। इसलिए कहा गया है कि वो हमसे अलग थे, हमसे बेहतर थे, उनमें कोई ऐसी शक्ति थी जिसके कारण वो एक दूसरे के मन के भावों को समझ पा रहे थे। तो ये थी आज की हमारी आसान सी वर्कशीट। ये वर्कशीट आपको अवेलेबल होगी 29 ऑफ October की, थर्सडे की है, यानी पिछले जो वीक में हमारा ऑटम ब्रेक हुआ था सारा शेड्यूल गड़बड़ हो गया। मंडे को आपको 47 नंबर एसएस और इंग्लिश की मिल रही है, ट्यूसडे को आपको 48 नंबर हिंदी और जो साइंस है आपका मैथ्स है उसकी मिल रही है, और फिर जो बुधवार है वेनसडे है उस दिन आपको एसएस इंग्लिश की 48 नंबर मिल रही है। यानी कि ये सभी जो वर्कशीट है मंडे ट्यूसडे वेनसडे की ऑलरेडी पब्लिश हो चुकी है, इसी चैनल के ऊपर अवेलेबल है और ये वर्कशीट आपकी थर्सडे के लिए रहेगी। Thank you, bye bye, have a nice day.